कधे की सवारी किसी दूर दराज के गाउं के मेले से एक बाप और उसका बेटा अपने गाउं की और लौट रहे थे मेले में उन्होंने एक गधा खरीदा था रास्ते में उन्होंने सुना कि कोई बोल रहा था अबे देखो इन मूर्कों को गधा इनके पास है फिर भी दोनो पैदल चल रहे है दोनोंने सोचा बात तो ठीक है और वो दोनों गधे की पीट पर चड़ गए रास्ते में उन्होंने फिर सुना कि कोई व्यक्ती फिर कुछ कह रहा था अरे देखो देखो उस गरीब गधे को दोनों हटे कटे मुस्टंडे किस तरह उसका कचुमर निकाल रहे है बेचारा मुस्किल से ही चल पा रहा है बाप को दया आ गई वै गधे की पीट पर से नीचे उतर गया जब वै खेतों के पास से गुजर रहे थे तो एक औरत की आवाज उनके कानों में पड़ी लड़का भी कितना बेशरम है बेचारा बूड़ा तो पैदल चल रहा है और लड़का गधे की सवारी का मजाल उट रहा है अच्छा होता यदी वै पैदल चलता और अपने बाप को गधे पर चड़ने देता लड़का नीचे उतर आया और बाप गधे की पीट पर सवार हो गया वो अभी गाउं के पास पहुचे ही थे कि एक पास से गुजरता हुआ व्यक्ती बोला वाँ भाई वाँ पहली बार ऐसा स्वारती आदमी देखा है जो आप तो मजे से गधे पर लदा हुआ है और अपने मासूम बेटे को पैदल चलने पर मजबूर कर रहा है बस फिर क्या था उन दोनों ने गधे को बास के साथ उल्टा बांद कर अपने कंधों पर उठा दिया और अपने घर की और चल दिये जैसे ही वे घर के पास पहुचे सब लोगों की हसी फूट पड़ी और बुजर्ग गावासी आगे बढ़ा और पूछने लगा गधे को इस तरह उल्टा लटका कर क्यों ला रहे हो क्या यह लंगडा लूला है कि यह चल नहीं सकता बाप ने रास्ते में जो जो हुआ वो सब जब उसने उन्हें विस्तार पूर्वग बताया तो वे बुजर्ग बोला अपने दिमाग का प्रयोग ना करके तुम दूसरों के कहे अनुसार सब करते रहे इसलिए आज तुम पर सब हस रहे हैं आप ठीक कहते हैं स्रीमान सब को खुश नहीं किया जा सकता